हाय एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल CrazyPolytechnic पे। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अच्छे से पढ़ रहे होंगे। साथ ही साथ आप लोग एग्जाम के प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे, क्योंकि कल आपका एडमिट कार्ड आ गया है तो अब बहुत कम ही समय आपके पास बचा है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर भी अभी ध्यान दीजिए। कोई नया टॉपिक पढ़ने की कोशिश नहीं करिए, जो टॉपिक आप पढ़ लिए हैं उसी को बार बार रिवाइज करिए। तो आज इससे पहले भी एक वीडियो लोड हो चुका होगा जिसमें कि आप लोगों ने S F six circuit breaker के बारे में देखा होगा, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसी तरह से आज एक और टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक को हम लेकर आए हैं Switch Gear protections में, जो कि है प्रोटेक्टिव रिलेइंग। प्रोटेक्टिव रिलेइंग क्या होता है इसके बारे में जानेंगे, इसका कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, इसका working क्या होता है, इसका टाइप क्या होता है और इसका characteristics. characteristics कभी कभी पूछ देता है डायरेक्ट फोर मार्क्स में, तो यहाँ पर से हम characteristics को भी देख लेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम को गवाए हुए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं protective relay के बारे में। protective relay क्या होता है? तो protective relay है जो one of the most useful और सबसे ज़्यादा यूज होने वाला इक्विपमेंट है power system में, जो कि सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करने के लिए सिग्नल देता है और किसी भी तरह के फॉल्ट से हमको बचाता है, सेंस करता है, सेंस करके वो सिग्नल देता है सर्किट ब्रेकर को, सर्किट ब्रेकर ट्रिप कर जाता है तो हमारा पूरा सिस्टम जो है वो प्रोटेक्ट हो जाता है। तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे protective relay के बारे में। तो वही करा, protective relay is one of the most useful equipment of power system. Power system में protective relay जो है वो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बहुत ही एक इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है power system के केस में। It is a sensing device, यह एक सेंसिंग डिवाइस है क्योंकि यह सेंस करता है फॉल्ट को। इट डिटेक्ट द फॉल्ट, यह फॉल्ट को डिटेक्ट करता है एंड गिव कमांड, और कमांड देता है सर्किट ब्रेकर को टू गेट ट्रिप, ट्रिप करने के लिए and isolate the circuit breaker, और आइसोलेट करने देता है सर्किट को। नेक्स्ट इसी में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि the value of operating current of relay is five ampere. Maximum जो वैल्यू इसका होता है ऑपरेटिंग का relay का वो फाइव एम्पियर होता है। तो इस पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है ऑब्जेक्टिव में आपको पूछ दे, एक मार्क्स का भी एमसीक्यू के टाइप में ये पूछ सकता है। तो अब यहाँ पर देखिए हम इसका कंस्ट्रक्शन में देख लेते हैं। तो कंस्ट्रक्शन में आप क्या देख रहे हैं, तो कंस्ट्रक्शन में सबसे पहले देख रहे हैं कि एक बैटरी है, उसके बाद यहाँ पर एक ट्रिप कॉइल है, उसके बाद यहाँ पर एक ट्रिप कॉन्टैक्ट है, यहाँ पर relay कॉइल है, यहाँ पर करंट Transformer है। तो इसी के बारे में सारे पॉइंट को लिख देंगे। कंस्ट्रक्शन इसका हम लिखे नहीं है इसमें, आपको ये खुद लिखिएगा, आप थोड़ा सा मेहनत करिएगा खुद। तो लिखना है क्या कंस्ट्रक्शन में कि इसमें जो है जनरली फोर मेजर पार्ट होते हैं, जिसमें कि एक ट्रिप कॉइल होता है, एक बैटरी होता है और एक ट्रिप कॉन्टैक्ट होता है, फिर एक relay कॉइल होता है और एक सीटी करंट Transformer होता है। अब देखिए इसके working को हम यहीं पर आपको समझाते हैं कि इसका working क्या होता है, इसको कैसे यह वर्क करता है उसके बारे में हम आपको समझाते हैं। देखिए नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, जब यह जब कोई फॉल्ट नहीं होता है तो उस कंडीशन में यह सर्किट ब्रेकर जो होता है वो क्लोज होता है। तो जैसे ही ये क्लोज होता है तो इससे करंट जो है इस फीडर से या बस बार से पास होने लगता है। इस फीडर से जब करंट पास करता है तो ये करंट Transformer इस, इस, इस पे लगा हुआ है, तो इसमें भी कुछ करंट आता है। वही करंट जो है इसके इससे ऐसे ऐसे होते हुए ये relay कॉइल की ओर जाता है।
तो relay कॉइल में जब नॉर्मल कंडीशन में होता है तो वो इतना करंट नहीं होता है relay कॉइल में कि ये इनर्जाइज हो जाए। जब ये इनर्जाइज नहीं होगा तो ये यहाँ पर देखिए अभी अलग है, जब ये इनर्जाइज नहीं होगा तो इसको नीचे की ओर नहीं खींचेगा, नीचे की ओर जब नहीं खींचेगा तो ये सर्किट जो है कभी क्लोज नहीं होगा। तो नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि उतना एनर्जी नहीं होता है कि इसको अट्रैक्ट कर सके नीचे की ओर, तो ये अट्रैक्ट नहीं होता है, इस कंडीशन में ये ओपन रहता है। जब ये ओपन रहता है तो ये सर्किट तो ओपन है, ओपन रहने के कारण क्या होता है कि इस सर्किट में कोई भी करेंट जो है वो फ्लो नहीं कर पाता है। जब करेंट फ्लो नहीं कर पाएगा तो ये जो ट्रिप कॉइल है वो इनर्जाइज नहीं होगा, और जब ये ट्रिप कॉइल इनर्जाइज नहीं होगा तब जब तक ये इनर्जाइज नहीं होगा तब तक ये कॉन्टैक्ट यहाँ पर बना हुआ रहेगा। जैसे ही ये इनर्जाइज होगा तो ये वापस पीछे की ओर आ जाएगा और हमारा सर्किट ब्रेकर जो है वो ओपन हो जाएगा। तो एक बार और इसको देखिए समझिए कि क्या होता है। नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है कि सर्किट ब्रेकर हमारा जो होता है वो क्लोज होता है, और जब यह क्लोज होता है तो करंट इससे पास करते हुए जाता है। जब करंट इसमें आता है तो वो सीटी से होते हुए इस सर्किट में आता है। यहाँ पर आने के बाद इसमें उतना वैल्यू अमाउंट ऑफ करंट नहीं होता है कि ये जो relay कॉइल है वो इनर्जाइज हो सके। जब relay कॉइल हमारा इनर्जाइज नहीं होता है तो ट्रिप कॉन्टैक्ट हमारा जो रहता है वो ओपन ही रहता है। जब ये ट्रिप कॉन्टैक्ट ओपन रहेगा तो उस कंडीशन में इस सर्किट में कोई भी करंट फ्लो नहीं होगा। जब इस सर्किट में करंट फ्लो नहीं होगा तो ट्रिप कॉइल जो हमारा है वो इनर्जाइज नहीं होगा। जब ट्रिप कॉइल हमारा इनर्जाइज नहीं होगा तो यह जो कॉन्टैक्ट है ये यहाँ पर बना हुआ रहेगा, यहाँ पर से सेपरेट नहीं होगा। लेकिन जैसे ही हमारा ये फॉल्ट इंट्रोड्यूस हो जाता है इसमें, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि यहाँ पर करंट का जो वैल्यू है वो अचानक बढ़ जाता है, या करंट का वैल्यू जब बढ़ता है तो सिटी में भी करंट का वैल्यू बढ़ता है। जैसे ही सिटी में करंट का वैल्यू बढ़ता है तो हमारा relay कॉइल जो होता है वो इनर्जाइज हो जाता है, और जैसे ही relay कॉइल हमारा इनर्जाइज होगा वैसे ही ये ट्रिप जो यहाँ सर्किट है इसको यह ट्रिप कर देता है, ट्रिप कॉन्टैक्ट को यहाँ पर ट्रिप कर देता है, मतलब ये क्लोज कर देता है। और जैसे ही ये क्लोज करेगा तो इस बैटरी में, इस बैटरी के थ्रू करंट इसमें पास होने लगता है, और यह करंट के कारण ये जो ट्रिप कॉइल है वो इनर्जाइज हो जाता है। जैसे ही ये ट्रिप कॉइल इनर्जाइज होता है तो ये जो सर्किट है इसको यहाँ से ये सेपरेट कर लेता है, बैक साइड खींच लेता है और हमारा सर्किट ब्रेकर जो है वो ओपन हो जाता है। तो ओवरऑल आपका working इसका यही था। अब इसको हम अपना लैंग्वेज में लिखे हैं तो आप उसको देखिए, देखिए क्या लिखे हैं working. working में क्या है कि सबसे पहले यहाँ पर देखिए फर्स्ट पॉइंट ये है, the working mechanism of relay, working mechanism of relay is very easy to understand. इसका working मैकेनिज्म जो है relay का बहुत ही आसान है समझने में, बहुत आसानी से आप समझ सकते हैं। At normal operating condition, normal operating condition में circuit breaker contact close, circuit breaker का कॉन्टैक्ट कैसा था, क्लोज था। तो सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट हमारा क्या था, सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट हमारा क्लोज था। And a normal working condition और normal working condition working current is passing in the bus bar of feeder. जब यह सर्किट, जब यह नॉर्मल कंडीशन में था तब उस कंडीशन में क्या हो रहा था कि इस सर्किट से नॉर्मल करंट पास कर रहा था। तो वही बात यहाँ पर लिखे हैं। दूसरा पॉइंट हम लिखे हैं, due to this normal current, इस नॉर्मल करंट के कारण the current transformer, the current, जो करंट Transformer होता है is not receiving too much current, वो ज़्यादा करंट रिसीव नहीं कर पाता है to energize the relay coil, relay coil को इनर्जाइज करने के लिए। जो बात हम पीछे समझाए हैं उसी को हम खुद के लैंग्वेज में लिखे हैं। आप हो सकता है इससे भी ईजी लैंग्वेज या इससे भी बढ़िया लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं, तो आप लोग लिखिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर कोई भी स्टैंडर्ड वर्ड का उपयोग नहीं किए, बहुत ही ऐसा है जैसे मानिए कि कंप्लीट hindi ही लिखा हुआ है, बस वर्ड इंग्लिश कर दिए हैं थोड़ा। तो इसमें देखिए सेकेंड पॉइंट हमारा क्या है कि when the relay coil is not energize, जब हमारा relay कॉइल नहीं एनर्जाइज होता है then trip contact is open, तब वहाँ पर ट्रिप कॉन्टैक्ट जो होता है वो क्या होता है, ओपन कंडीशन में होता है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि relay कॉइल जब हमारा एनर्जाइज नहीं होता है तो उस कंडीशन में हमारा ट्रिप कॉन्टैक्ट क्या है, ओपन है, तो ओपन रहता है। तो वही बात वहाँ पर लिखे हैं, जब relay कॉइल हमारा एनर्जाइज नहीं होता है then trip contact is open condition, so trip coil is not energize, trip coil हमारा एनर्जाइज नहीं होता है and contact of circuit breaker is close, और सर्किट ब्रेकर का कॉन्टैक्ट जो है वो क्लोज रहता है। जैसे यहाँ पर आप एक बार और देख लीजिए कि जैसे ही ये, ये एनर्जाइज नहीं होगा तो यहाँ पर ये क्लोज नहीं बनेगा, जब ये क्लोज नहीं होगा तो यहाँ पर से ट्रिप कॉइल जो है वो एनर्जाइज नहीं होगा, जब एनर्जाइज नहीं होगा तो ये सर्किट ब्रेकर जो है वो ऑन कंडीशन में ही रहेगा। एनर्जाइज होगा तब इसको पीछे की ओर खींच लेगा और सर्किट ब्रेकर जो हमारा है वो आइसोलेट हो जाएगा। बट अब देखिए दूसरा पॉइंट वही उसी के बारे में है कि but when the fault is introduce, जैसे ही फॉल्ट आता है then the value of current, तो वैल्यू जो करंट होता है फीडर और बस बार में जो करंट का वैल्यू होता है इज मच हायर, वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। And when much higher current is passing in feeder, जैसे ही हायर करंट फीडर से पास करता है current transformer also receive much current, current transformer भी जो ज़्यादा करंट रिसीव करता है। ड्यू टू दिस करंट, इस करंट के कारण relay coil get energize, relay coil जो हमारा था वो एनर्जाइज हो जाता है and close the trip contact, और ट्रिप कॉन्टैक्ट को क्लोज कर देता है। When the trip contact is close, जब जैसे ही ट्रिप कॉन्टैक्ट हमारा क्लोज होता है then the current start moving, तो हमारा करंट मूव करना स्टार्ट कर देता है इन द सर्किट, सर्किट में थ्रू द बैटरी, बैटरी के थ्रू एंड ट्रिप कॉइल, और trip coil get energize, trip coil energize हो जाता है and break the contact of circuit breaker, और सर्किट ब्रेकर के कॉन्टैक्ट को ब्रेक कर देता है। तो बस इतना ही बात लिखे हैं कि नॉर्मल कंडीशन में क्या था, नॉर्मल कंडीशन में यहाँ पर जब करंट पास कर रहा था नॉर्मली सीटी हमारा उतना एनर्जी करंट नहीं ले रहा था, जिसके कारण relay कॉइल हमारा एनर्जाइज नहीं हो रहा था। यही बात लिखना है। जब ये एनर्जाइज नहीं होगा तो ट्रिप कॉन्टैक्ट हमारा ओपन रहेगा, जब ये ओपन रहेगा तो इस सर्किट में करंट फ्लो नहीं करेगा, जब एक सर्किट में करंट फ्लो नहीं करेगा तो ट्रिप कॉइल हमारा जो है वो एनर्जाइज नहीं होगा, जब ये एनर्जाइज नहीं होगा तो इसको ये या जो है ट्रिप सर्किट ब्रेकर का जो कॉन्टैक्ट है उसको ये सेपरेट नहीं कर पाएगा। लेकिन जैसे ही फॉल्ट आ जाएगा तो करंट का वैल्यू यहाँ पर बढ़ जाएगा, करंट का वैल्यू बढ़ेगा तो सिटी में करंट का वैल्यू बढ़ेगा, इसमें करंट का वैल्यू बढ़ेगा तो relay कॉइल में relay कॉइल एनर्जाइज होगा, जैसे ही relay कॉइल एनर्जाइज होगा ये ट्रिप कॉन्टैक्ट को क्लोज कर देगा, जैसे ही ये क्लोज होगा इसमें करंट फ्लो करना शुरू कर देगा, और जैसे ही इसमें करंट फ्लो करना शुरू करेगा तो यहाँ पर ये ट्रिप कॉइल जो है एनर्जाइज हो जाएगा, और जैसे ही ये एनर्जाइज होगा यहाँ पर से कॉन्टैक्ट को अलग कर लेगा, सेपरेट कर देगा, और जैसे ही ये सेपरेट होगा हमारा दोनों सर्किट जो है यहाँ पर सर्किट ब्रेकर की मदद से फॉल्ट फॉल्टी सेक्शन और जो गुड सेक्शन है दोनों अलग हो जाएगा। तो यह तो हमारा था इसका working. अब हम लोग चलते हैं इसके टाइप के बारे में कि इसके कुल कितने टाइप है। तो इसके तो बहुत टाइप हैं, लेकिन देखिए कुछ कुछ टाइप यहाँ पर हम लिख दिए हैं। तो सबसे पहला है over current relay, under frequency relay, दूसरा तीसरा में डायरेक्शनल relay, चौथा में थर्मल relay, पांचवा में फेज सीक्वेंस relay, छठा में डिस्टेंस और इंपीडेंस relay और सातवां में पायलट relay. इतने तरह का relay हमारा जो है वो पावर सिस्टम इक्विपमेंट के protection में यूज किया जाता है, इतना तरह का सब relay.
तो इसको आप लोग लिख लीजिएगा। नेक्स्ट इसी में हम लोग चलते हैं एक बहुत ही important topic, characteristics of relay. Relay का characteristics क्या होता है, यह आपके एग्जाम में भी बहुत बार पूछता है, 4 मार्क्स में या शॉर्ट नोट्स में भी कभी-कभी पूछता है। तो देखिए क्या है, इसमें हम इसका 5 वो characteristics लिखे हैं। सबसे पहले लिखे हैं सेंसिटिविटी, दूसरा लिखे हैं सिलेक्टिविटी, तीसरा लिखे हैं क्विकनेस, चौथा लिखे हैं रिलायबिलिटी और कॉस्ट और इकोनॉमी। अब देखिए क्या है सेलेक्टिविटी में, सेंसिटिविटी में क्या है, it is quite it is it is the quality of relay to operate with low value of actuating quantity, relay should be high sensitive. यह कह रहा है कि यह सेंसिटिविटी में क्या है कि यह जो इक्विपमेंट होता है relay वो बहुत ही सेंसिटिव होता है, हल्का सा भी फॉल्ट होता है तो उस कंडीशन में यह जो है वो फॉल्ट को सेंस कर लेता है और सर्किट ब्रेकर को और सर्किट ब्रेकर को सिग्नल दे देता है ट्रिप करने के लिए। अब देखिए दूसरा हमारा है सिलेक्टिविटी। सिलेक्टिविटी क्या है, at the time of fault, fault के टाइम पर relay should operate for only the portion where fault is occur. जब फॉल्ट ऑकर, सेलेक्टिविटी क्या है कि relay बस उसी रीजन में काम करता है जहां पर फॉल्ट हमारा इंट्रोड्यूस होता है। जो सेक्शन हेल्दी रहता है वहां पर relay काम नहीं करता है। तो इसमें relay में ये बहुत बड़ी एक इसका characteristics, इसका एक लक्षण है कि जहाँ पर फॉल्ट होता है वहीं पर उसको सेंस करके उसी एरिया में ये वर्क करता है। नेक्स्ट हमारा तीसरा है क्विकनेस, जल्दी। Working of relay should be very fast. Relay का जो working होना चाहिए वो बहुत ही फास्ट होना चाहिए। To avoid that damage of electrical apparatus, ताकि जो इलेक्ट्रिकल अपरेटस है उसको डैमेज से बचा सके। And circuit should of relay, circuit speed of relay should be less than five fault cycle. और सर्किट का जो फॉल्ट सेंस करने का जो इसका क्षमता होता है वो मैक्सिमम पाँच साइकिल तक उस फॉल्ट को सेंस करके उसको सिग्नल सर्किट ब्रेकर को भेज दे। इसमें पाँच फॉल्ट साइकिल से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। तो यह इसमें एक प्रॉपर्टी ज़्यादा होना चाहिए इसका characteristics कि इसको फास्ट होना चाहिए, फास्ट working होना चाहिए। चौथा हमारा रिलायबिलिटी, मतलब भरोसेमंद होना चाहिए। Relay should be reliable, relay को रिलायबल होना चाहिए to operate at fault condition. Fault condition पर ऑपरेट करने के लिए रिलायबल होना चाहिए, मतलब भरोसेमंद होना चाहिए कि जब फॉल्ट आए तब ये कार्य करे। ऐसा पता चले कि फॉल्ट आया और कार्य ही नहीं किया, relay जो है वर्क ही नहीं किया, तो उस कंडीशन में जो हमारा इक्विपमेंट है वो प्रोटेक्ट नहीं होगा। और सबसे लास्ट पॉइंट है कि कॉस्ट ऑफ इकोनॉमी, इसका कॉस्ट भी कम होना चाहिए। तो क्या लिखा हुआ है, cost of relay should be not more than twenty percent of total installation. जितना हमारा इंस्टॉलेशन में खर्चा आ रहा है उस खर्चे का बीस परसेंट से ज़्यादा इसका कॉस्ट नहीं होना चाहिए, relay का कॉस्ट। तो इस तरीके से इसका यह characteristics हुआ। तो अब हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग को relay के बारे में जितना आपके एग्जाम के रिक्वायरमेंट, जितना आपके एग्जाम में रिक्वायरमेंट है उतना पॉइंट आपको पता चल गया होगा। वैसे तो अगर relay को पढ़ा जाए तो कम से कम इसको पढ़ने के लिए तीन से चार घंटे लगते हैं, और अगर वीडियो क्लास में कहें तो कम से कम पाँच से छः क्लास तो लगभग ही लग जाते हैं एक घंटे का तब ये पूरा relay जो है हमारा कंप्लीट होता है। तो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना ही पॉइंट काफ़ी है आपके एग्जाम के लिए। अगर relay के बारे में पूछता है तो आप इतना लिखिएगा तो आपको अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो को आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो हमारा अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में फॉरवर्ड करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग को CRAZY POLYTECHNIC परिवार से जोड़ें और इसके परिवारों की संख्या को बढ़ाएं आप और अपने दोस्तों को, अपने मित्रों को भी इस CRAZY POLYTECHNIC परिवार का एक हिस्सा बनाएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। अगर और कोई भी दिक्कत आपको हो किसी भी पॉइंट से रिलेटेड तो आप कमेंट कर दीजिएगा, इस वीडियो में कमेंट करिएगा। और अगर इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक है, वहां पर जाकर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर इस वीडियो का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.